Hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और ये केस अपडेट है सीधे कोर्ट से आप सभी को। दोस्तों ऐसा है कि शुरू में ऐसा था, नौवें नंबर पर केस लगना था उर्दू वाला, जिसका आप सभी को बेसब्री से इंतज़ार था और काफ़ी बीच में अफवाहें भी उड़ी, जिन पर आपको मैंने पहले भी मना किया था कि ध्यान नहीं देना है, आप लोग लगे रहिए, हम आपको अपडेट देंगे। तो इंतज़ार करते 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 तीन बजा, दो से तीन बजा, तीन से चार बजा, चार बजे तक फाइनली हम लोगों ने इंतज़ार किया और तब तक केस कोई भी सुनवाई नहीं हुई। छठवें नंबर, सातवें नंबर तक केस चला, नौवें नंबर तक का ये केस था। और इसके बाद फ़िलहाल जो कंक्लूज़न है वो ये है कि आज उर्दू केस की सुनवाई नहीं हो पाई, मतलब केस कोर्ट में टेकअप नहीं हो पाया जो कि नौवें नंबर पर लगा था। अब इस प्रकरण की जो सुनवाई होगी ये केस कल टेकअप होगा, देखते हैं लंच के पहले हो जाता है या बाद, ये कल पता चलेगा। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। है तो ये बहुत ही निराशाजनक कि अब 27 को क्या होगा, परीक्षा होगी या टलेगी, बहुत ही असमंजस की स्थिति है। I know कि आप सब के लिए पढ़ना कितना मुश्किल हो रहा है। आप लोग किताब छोड़ करके व्हाट्सअप, फेसबुक और यूट्यूब का चक्कर लगा रहे हैं कि आखिर परीक्षा के बारे में होगा क्या। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यही है कि कुछ भी हो केस में आप लोगों को अपनी तैयारी करते रहना चाहिए। ये सिर्फ आपको मोटिवेट करने के लिए नहीं कहा जा रहा है, बल्कि समय की ज़रूरत भी यही है कि अगर 27 तारीख को परीक्षा हो जाती है तो आप सब अपने अस्त्र शस्त्र को एकदम तैयार करके रखें। इन सब चीज़ों का क्या फ़र्क पड़ता है परीक्षा की तिथि पर, इन सब चीज़ों पर ध्यान बिल्कुल ना दें। जो भी है वो आगे सामने आएगा, समय के साथ सामने आएगा, क्योंकि इस बीच ये भर्ती जो है बहुत सारी अटकलों का शिकार हुई और आगे भी अभी प्रोसेस जो है वो चालू है। तो अब देखते हैं, यही अपडेट मैंने आपको देनी थी। किसी भी भ्रामक खबरों पर बिल्कुल यकीन ना करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा के रखें, जो भी अपडेट होगी वो आपको आगे दी जाएगी। फ़िलहाल आज कोई केस टेकअप नहीं हो पाया उर्दू मामले से संबंधित, और जो एक लाख चौबीस हज़ार वाला केस था उसे भी जो है फैसला सुरक्षित कर लिया गया है, वो आगे आपको अपडेट बता दी जाएगी। Like the video, share the video and subscribe the channel. Thank you so much.